नमस्कार किसान भाइयों, Super crop के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। किसान भाइयों, इस वीडियो के अंदर आज हम चर्चा करेंगे कि आपको मिर्च के खेतों के अंदर जूं का जो नियंत्रण है वो कैसे करना है, कौन से कीटनाशक जूं के नियंत्रण में सबसे बढ़िया है और उसके कीटनाशकों के अलावा आपको कौन कौन सी ऐसी बातें हैं जिनको आपको ध्यान रखना है ताकि आपके खेतों के अंदर जूं का जो अटैक है वो कम से कम हो। तो किसान भाइयों, सबसे पहले आपके लिए ये पहचानना जरूरी है कि आपके खेतों के अंदर जो अभी नुकसान हो रहा है वो जूं की वजह से या माइट की वजह से, क्योंकि दोनों का ही अटैक है वो एक ही समय में आपको देखने को मिलता है, बट दोनों का जो देखने में लक्षण है जो नुकसान के वो थोड़े अलग होते हैं। तो किसान भाइयों, सबसे पहले आपको ये अपने खेतों के अंदर पहचानना पड़ेगा कि जो नुकसान अभी आपके खेतों के अंदर हो रहा है वो जूं की वजह से है या फिर माइट की वजह से है किसान भाइयों। क्योंकि अगर आप ये पहचान नहीं करोगे और सीधे कीटनाशक डाले जाओगे तो क्या होता है किसान भाइयों, जो कुछ जो जूं के कीटनाशक है वो माइट पे काम नहीं करते, जो माइट पे जो कीटनाशक है वो जूं पे काम नहीं करते। तो आपको पहचान करके ही कीटनाशकों का प्रयोग करना अगर आप अच्छा रिजल्ट देखना चाहते हो अपने खेतों के अंदर। अब बात आती है कि पहचान उनकी कैसे करें। तो किसान भाइयों, पहचान के लिए मैंने अपने चैनल पे एक वीडियो डाल रखी है, पहले उसका लिंक भी मैं अपने डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूं, तो वो आप एक बार जाके आप जरूर देखिए भी आपका जो पहचान है वो कैसे करनी है। पहचान करने के बाद ही आपको जो कीटनाशक है उनका प्रयोग करना है। तो किसान भाइयों, कीटनाशकों को चर्चा करने से पहले मैं आपको कुछ साधारण बातों के बारे में बताऊंगा जो आपको ध्यान रखनी है ताकि आपके खेतों के अंदर जो जूं का जो अटैक है वो कम हो। तो सबसे पहले जो बात आती है किसान भाइयों वो आपकी ये है कि आपको अपने मिर्च के जो खेत है उनको खरपतवार मुक्त रखना है। किसान भाइयों, आपके खेत में बिल्कुल किसी भी तरह का कोई खरपतवार नहीं होगा। जितना साफ सुथरा अपना खेत रखोगे उतना ही आपको जूं का अटैक है वो कम देखने को अपने खेतों के अंदर मिलेगा किसान भाइयों। दूसरी जो बात आती है किसान भाइयों की जो नाइट्रोजन आप डाल रहे हो वो आपको बहुत ही लिमिटेड अमाउंट में डालनी है। ये ना हो कि आप अंधाधुंध डाल रहे हो, पड़ोसी ने एक बैग डाल दिया तो आप दो डाल रहे हो, तीसरा पड़ोसी आपको देख के तीन डाल रहा है, अभी उसने दो डाल दिया मैं तीन डाल दिया। तो किसान भाइयों, ज्यादा खाद डालने से ज्यादा पैदावार नहीं होने वाली, केवल आपके खेत के अंदर जो बीमारियों का जो जो सिस्टम है वो बढ़ेगा और कुछ नहीं होने वाला उससे। तो आपको दूसरों को देख के कुछ काम नहीं करना, आपकी जो खेत की मिट्टी है उसके अकॉर्डिंग आपको जो नाइट्रोजन है वो डालना है, ना तो हद से ज्यादा डालना और ना हद से कम डालना, जितनी जरूरत है केवल उतना ही डालना। वो संभव है तो आप मिट्टी की जांच करवा के फिर ही जो नाइट्रोजन या जो भी उर्वरक आप प्रयोग कर रहे हो वो किसान भाइयों आप प्रयोग में लेके आए। उसके बाद में बात आती है किसान भाइयों की जितने भी दवाइयां अभी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर, उनमें से कोई भी ऐसी दवाई नहीं है जो आपको पूरा का पूरा आपको कंट्रोल, कहीं आप सोचो भी ऐसी कौन सी दवाई आ रखी हो जो कि पूरा का पूरा हमें नियंत्रण कर दे, तो ऐसी कोई दवाई नहीं है किसान भाइयों। सबका जो कंट्रोल आप देखोगे तो लगभग 80, 85, लास्ट 90, 90 से ऊपर किसी भी कीटनाशक का कोई रिजल्ट नहीं आपको खेतों के अंदर आप करके देखोगे तो लगभग जितने भी कीटनाशक अभी आपको बताऊंगा वो 90 और 80-90% तक ही उनका जो रिजल्ट है वो आपको देखने को मिलेगा किसान भाइयों। अब बात आती है कि इंसेक्टिसाइड जो किसान भाइयों आप लेके आते हो उसमें दो तरह के इंसेक्टिसाइड आपके आते हैं, एक तो आते हैं सिस्टमेटिक और आता है कॉन्टैक्ट। जो सिस्टमिक जो इंसेक्टिसाइड होते हैं किसान भाइयों वो क्या काम करते हैं कि एक सिस्टम से काम करते हैं। भी जैसे मैंने कोई लिया या मैं कीट हूँ जैसे एज ए जूं, तो मेरे पेट के अंदर गया, धीरे धीरे उसने वर्क किया, धीरे धीरे करके काम करेगा, तो वो आती है सिस्टमिक, एक तरीके से सिस्टम के अकॉर्डिंग धीरे धीरे काम कर रहा है। एक होती है कॉन्टैक्ट वाली, जैसे कॉन्टैक्ट में आया तुरंत मर गया, तो आपको जूं के लिए केवल सिस्टमिक जो इंसेक्टिसाइड आते हैं वही प्रयोग करने, कॉन्टैक्ट वाले आपको प्रयोग में नहीं लेके आने किसान भाई। उसके बाद में कीटनाशक जब प्रयोग करो उसमें एक चीज और आपको ध्यान रखनी है, वो है किसान भाइयों कि आपको ट्रांसलेमिनार जो इंसेक्टिसाइड आता है, यानी जैसे आपने इस पत्ते के ऊपर दवाई ऐसे डाली तो जो दवाई होगी किसान भाइयों क्या थोड़ा बहुत यहाँ पौधे से इसके ऊपर मूव करेगी, मूव करके पत्ती के अंदर चली जाएगी। पत्ती के अंदर जाके जो उसके अंदर जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है, जो जहर उसके अंदर डाला, वो पत्ते के अंदर रिजर्व यानी मतलब इस पत्ते के अंदर सेव हो जाएगा। तो जैसे जो इस पे आके खाएगी उसको, तो खाते ही तुरंत क्या उसके पेट में जाएगा और सिस्टमेटिक तरीके से उसके अंदर काम करेगा। काम करने के जो जूं आपकी वो मर जाएगी किसान भाइयों। और जो आपके ये ट्रांसलेमिनार जो इंसेक्टिसाइड आते हैं वो क्या कि लंबे टाइम तक इस पत्ती के अंदर उसका जो असर है वो मौजूद रहता है। कॉन्टैक्ट वाले डालोगे तो क्या एकदम असर करके हाथों हाथ उसका असर खत्म हो जाएगा एक बार में। और जो सिस्टमिक प्लस आपका ट्रांसलेमिनर जो इंसेक्टिसाइड है किसान भाई, वो क्या काम करेंगे कि एक तो सिस्टमेटिक तो थोड़ा लंबा असर चलता है, दूसरा क्या है कि इस पत्ते के अंदर जितना ज्यादा मौजूद रहेगा जितने लंबे समय तक इस पत्ते के अंदर, उतना ही आपको जूं के ऊपर नियंत्रण आप अच्छे तरीके से कर पाओगे। तो ये आपको ध्यान रखना है। जब भी आप कीटनाशक बाजार से लेके आओ या लेने के लिए जाओ तो आपको दुकानदार से या जो भी आपके गांव में कोई भी कंपनियों के जो भी डॉक्टर आ रहे हैं या जो भी कहीं से कोई भी आपके जो भी कृषि विशेषज्ञ आपके गाँव के अंदर आप किसी से मिल रहे हो तो उनसे पूछना है कि जो इंसेक्टिसाइड आपने बताई है हमें मिर्च के लिए, क्या वो सिस्टमिक है या ट्रांसलेमिनार, दोनों चीजें है उसमें। अगर है तो ही प्रयोग करना, अगर वो कॉन्टैक्ट बेस हो तो उसको आपको प्रयोग करने से किसान भाइयों आपको बचना, अगर आप अच्छा रिजल्ट देखना चाहते हो तो। उसके बाद में जो पाइथ्रोड जो भी आते हैं, यानी जैसे आपका साइपरमेथ्रिन है, फेनवाल है, फेनवलरेट जो आपकी दवाई आती है, उसके बाद में डेल्टा मैथ्रिन, वाइफेंथ्रिन, जो भी सिंथेटिक पाइथ्रोड जो भी इंसेक्टिसाइड आते हैं किसान भाइयों, एक ग्रुप है उनका, आप गूगल पे जाके सर्च करिए पाइथ्रोड के नाम से, आपको पूरी की पूरी लिस्ट आ जाएगी। तो उस लिस्ट में से जो भी किसान भाइयों ये आपको प्रयोग नहीं करने, क्योंकि ये जल्दी जो कीट है उनके प्रति रेसिस्टेंट डेवलप कर लेती है जो इनके प्रति। यानी रेसिस्टेंट का मतलब होता है किसान भाइयों की उस दवाई पर अगर इन कीटनाशकों का आप बार बार प्रयोग करोगे तो उस जल्दी उस दवाई के प्रति वो जो कीट है वो सहन शक्ति अपनी पैदा कर लेगा, उसका असर उस पर देखने को नहीं मिलेगा किसान भाइयों। तो आपको क्या करना है कि ये जो सिंथेटिक पाइथ्रोड जितने भी है, आपका साइपर है, डेल्टा मैथ्रिन है, फेनवलरेट है, ये आपको प्रयोग करने से बचना है किसान भाई। इनका लगातार आपको प्रयोग नहीं करना है अपने खेतों के अंदर। अब जो सबसे जरूरी जो बात है किसान भाई, जो आपको ध्यान रखनी है कि सही समय कौन सा है जो आपको कीटनाशक प्रयोग करने है, उसका सही समय है किसान भाइयों कि जब आपके जैसे ये पौधा है अभी आपका तो इसके ऊपर जब नई ग्रोथ यहाँ से आएगी, बढ़ना शुरू होगी ना किसान भाइयों, तो उस नई ग्रोथ के ऊपर आपको जो कीटनाशक है वो प्रयोग करना है किसान भाइयों। पुराने पत्तों पे काम करने का कोई असर नहीं, क्योंकि जो जूं का जो अटैक रहेगा ना सबसे ज़्यादा, या माइट जो आपकी है, उसका जो नुकसान जो सबसे ज़्यादा नए पत्ते निकलते हैं ना, उनमें आपने देखा होगा नए पत्तों पे ही अटैक ज़्यादा देखने को मिलता है। तो पुराने पत्तों पे कुछ भी डालने का कोई फ़ायदा नहीं है। जब आपको लगे भी अब मेरे खेतों के अंदर नई बढ़वार चल चुकी है, उस समय आपको जो कीटनाशकों का प्रयोग वो करना है। अगर उस समय आप कीटनाशकों का प्रयोग करोगे तो आपको जो दवाइयों का असर है वो काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। जो एक बात और है किसान भाइयों, वो है कि आपको कभी भी मिर्च और जो प्याज है वो आपके एक साथ नहीं लगाने। अगर आप मिर्च के खेतों के अंदर प्याज की इंटरक्रॉपिंग कर रहे हो या मिर्च के खेतों के पास में आपने प्याज लगा रखा है तो आपके उन खेतों के अंदर जूं का अटैक आपको अच्छे ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो जूं आपकी प्याज और मिर्च की खेती करनी है तो दूर दूर करनी है, बिल्कुल पास पास ना हो भी। इधर आपने मिर्च लगा रखी है, यहाँ प्याज लगा रखा है तो भी क्या है कि जूं का अटैक ज़्यादा देखने को मिलेगा। अगर दोनों मिक्स करके लगा रखी है तो भी आपको जूं का जो अटैक है वो आपके मिर्च के खेतों के अंदर ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो इसलिए जो ये प्याज और मिर्च की खेती है वो आपको अलग अलग करनी है, मिक्स करके नहीं करनी है किसान भाइयों। उसके अलावा अब बात आती है कि कौन कौन सी दवाइयाँ कौन कौन सी है जो सबसे ज़्यादा कारगर है। किसान भाइयों, पिछले 10-15 दिन से मैं, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे किसान भाइयों के फ़ोन आ रहे हैं लगातार भी, सर इस टॉपिक पे हमें कुछ बताइए, तो मैंने अपने लेवल पे काफ़ी सारे रिसर्च पेपर देखे, काफ़ी सारे कृषि विशेषज्ञ उनसे बातचीत की जो इस लाइन में जो जूं के ऊपर काम कर रहे हैं, सबसे मैंने बातचीत करके कुछ एक इंसेक्टिसाइड मैंने शॉर्ट लिस्टेड किए हैं किसान भाइयों, जो कि सरकार के द्वारा भी मंजूर शुदा है। कुछ कीटनाशक ऐसे हैं जो सरकार के द्वारा मंजूर शुदा नहीं है, पर वो किसान जिनका यूज़ कर रहे हैं रिजल्ट उनका अच्छा, तो वो भी मैं आपको बता दूंगा। उनकी डोज वगैरह नहीं बताऊंगा क्योंकि वो रिकमेंडेशन में नहीं है किसान भाइयों, पर उनका नाम मैं आपको बता दूंगा। अगर आपको मिल रहा है, जो भी दुकानदार आपको सुजेस्ट करे, वो कंपनी वाला सुजेस्ट करे, तो आप अपने लेवल पर उसका यूज़ कर सकते हो। बाकी जो सरकार के द्वारा रिकमेंडेशन है, मैं केवल उनका आपको डोज और वो सारी चीज़ें आपको बता दूंगा। तो अब जो भी सेक्शन बताऊंगा इसको आपको एक कॉपी पेन लीजिए किसान भाइयों, और आपको चीजें नोट करनी है। तो सबसे पहले जो बात आती है किसान भाइयों, वो आपकी दवाई है, वो आपकी है डेलीगेट। डेलीगेट जो स्पिंटोरम जो दवाई आती है किसान भाइयों, सभी किसान भाई उसके बारे में जानते होंगे, उसकी मात्रा 200 ml प्रति एकड़ के हिसाब से है किसान भाइयों, 200 ml प्रति एकड़ के हिसाब से। उसके बाद में आपकी दूसरी जो दवाई आती है वो किसान भाइयों पायरोटेट्रामेट, पायरोटेट्रामेट पंद्रह पॉइंट इकतीस ओडी ये दवाई है किसान भाइयों। इसकी जो मात्रा है वो 160 आपको ml जो है प्रति एकड़ के हिसाब से आपको रखनी है किसान भाइयों। उसके बाद में क्लोराट्रेनिप्रोल जो दस पॉइंट छब्बीस वाली, कोराजन नहीं है किसान भाइयों, ये क्लोराट्रेनिप्रोल दस पॉइंट छब्बीस ओडी जो दवाई है किसान भाइयों, वो आपको 240 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको प्रयोग में लेके आनी है। वही बात करेंगे किसान भाइयों, फिप्रोनिल जो दवाई है, फिप्रोनिल एक आती है आपकी पांच परसेंट में, एक आती है आपकी अस्सी परसेंट में। तो किसान भाइयों जो पांच परसेंट वाली जो फिप्रोनिल फिप्रोनिल आ रही है किसान भाइयों, उसकी जो मात्रा है वो तीन सौ बीस ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से है। और जो फिप्रोनिल किसान भाइयों अस्सी डब्ल्यू अस्सी परसेंट वाली आ रही है, उसकी मात्रा बीस ग्राम, केवल बीस ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से है। तो ये आपको देखना भी मार्केट में कौन सी हमें मिल रही है। उसके बाद में अगर बात करें हम ट्रेसर, तो ट्रेसर भी किसान भाइयों आप प्रयोग कर सकते हो, उसकी मात्रा साठ से लेकर सत्तर एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से है। उसके बाद में ओवरऑन जो दवाई आती है, स्पायरोमेसिफोन जो दवाई है किसान भाइयों बाईस पॉइंट नौ एस सी, उसका प्रयोग भी आप जूं के नियंत्रण के लिए कर सकते हो, उसकी मात्रा सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से है। ये तो थी किसान भाइयों जो सरकार के द्वारा मंजूर शुदा कुछ दवाइयां थी जो किसान कर रहे हैं, जो कुछ रिसर्च आर्टिकल मैंने खोज की, जिन भी कृषि विशेषज्ञों से बात की, जिन्होंने मुझे बताया भी ये दवाइयाँ सबसे बेस्ट। हाँ, इन दवाइयों मुझे एक चीज़ लगी किसान भाइयों कि ये दवाइयाँ सभी कॉस्टली दवाइयाँ हैं, थोड़ी महंगी दवाइयाँ, इनमें सस्ती दवाई कोई भी नहीं है। लगभग अगर आप हम डेलीगेट की बात करें, स्पायरोटेट्रामेट की बात करें, कोराजन की बात करें, ट्रेसर की बात करें किसान भाइयों, स्पायरोमेसिफेन, तो ये सभी दवाइयाँ लगभग प्रति एकड़ का अगर मैं मानूँ तो आठ सौ रुपये से ज़्यादा मुझे लग रहा है अभी खर्चा इनका जाने वाला है। पर किसान भाइयों और कोई ऑप्शन नहीं है, जितनी भी दवाइयाँ भी आप प्रयोग कर रहे हो वो कारागर तो है नहीं, तो डालने का कोई फायदा मैं नहीं मानता। अभी जो चीज़ अपने खेत में काम ही नहीं करी, जो पचास परसेंट से ऊपर नीचे रह रही है असर में, उसका यूज करने का कोई फायदा नहीं। ये एक करोगे वो आप तीन चार करोगे तो एक बराबर है किसान भाइयों। तो कोशिश करो भी जो मैंने अभी आपको दवाइयां बताई है, अगर आप कर सकते हैं, करने में सक्षम हो तो किसान भाई जो दवाइयां मैंने अभी बताई है, लिस्ट भी आपके स्क्रीन पे आ चुकी है। तो इन दवाइयों में से क्या है कि आपको जूं के लिए यही दवाइयां प्रयोग करनी है किसान। इसके अलावा कुछ और दवाइयां हैं जो कि सरकार के द्वारा मंजूर नहीं है किसान भाइयों पर, जो कुछ किसान उसको मार्केट में क्या है, दुकानदार भी उसको सेल कर रहे हैं, मार्केट में मिल रही है और बहुत सारे किसान यूज़ कर रहे हैं। उनसे मैंने पूछा तो जो उन्होंने बताया भी रिजल्ट ठीक ठाक हमें देखने को मिला, तो वो दवाइयाँ मैं आपको मैं बता रहा हूँ। उसमें किसान भाइयों पोलो भी कुछ किसान भाई यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद में आपका क्लोरफेनापायर है जो भी किसान भाई यूज़ कर रहे हैं, दस एस सी जो दवाई आती है किसान भाइयों वो भी किसान यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद में एक मिक्सचर आता है लैमडा प्लस अमीडा क्लोरोपिड का किसान भाइयों, वो भी आपका किसान है उसका रिजल्ट अच्छा बता रहे हैं। लैमडा प्लस थायोमिथोक्सम है, उसका रिजल्ट भी जो कि किसान भाई जो यूज़ कर रहे हैं तो उसका रिजल्ट है वो अच्छा बता रहे हैं किसान भाई। उसके अलावा आप जो इकटारा थायोमिथोक्सम जो दवाई आती है किसान भाइयों वो भी आप प्रयोग कर सकते हो, उसका असर भी जूं के ऊपर ठीक ठाक किसान है वो बता रहे हैं इसका रिजल्ट भी अच्छा है। थायोमिथोक्सम किसान भाइयों जब आप यूज में लेके आओगे तो उसमें आपको क्या ध्यान रखना है कि उसमें जो आपको जो आपकी भुजिया जो कह देते हो वो वाली लेके आनी, लिक्विड नहीं लेके आने किसान भाइयों आपको। उसके बाद में ये तो थी किसान भाइयों जूं के लिए। अगर जूं का अटैक है, जैसे आपने पहचान कर लिया जूं का, तो जूं के लिए दवाइयां मैंने अभी बताई है सारी। अगर आपके खेत के अंदर माइट का अटैक है तो माइट के लिए किसान भाइयों जो दवाई है उसमें आपकी इमामेक्टिन बेंजोइट ही है जो सबसे बेस्ट काम कर रही है किसान भाई। तो इमामेक्टिन दो आपको दो तरह की मार्केट में अब आपको मिल रही है। एक तो आती है इमामेक्टिन बेंजोइट 1.9 ईसी यानी 1.9 परसेंट वाली आती है। उसकी मात्रा किसान भाइयों जो आपको है वो डेढ़ सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से है किसान भाइयों। एक इमामेक्टिन बेंजोइट फाइव एस जी के नाम से जो आती है आपकी, उसकी जो मात्रा है किसान भाइयों वो 80 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से है। ये जो इमामेक्टिन है किसान भाइयों ये केवल आपके माइट का नियंत्रण करेगी, जूं के लिए इतना ज़्यादा कोई कारागार नहीं है। तो जिस आपका किसानों का रिस्पॉन्स मिल रहा है उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, जो रिसर्च आर्टिकल मैंने देखे हैं किसान भाइयों। और जो जूं के लिए जो दवाइयाँ, फिर आपको मैं एक बार फिर रिपीट कर रहा हूँ, डेलीगेट है किसान भाइयों, स्पायरो टेट्रामेट है, क्लोराट्रेनिप्लोर जो आपकी वो दवाई आ गई, उसके बाद फिप्रोनिल आ गई किसान भाइयों, ट्रेसर है, स्पायरोमेसिफेन आ गई आपकी, पोलो है, उसके बाद में लैमडा प्लस अमीडा क्लोरोपिड है, लैमडा प्लस थायोमिथोक्सम है किसान भाइयों, और आपकी थायोमिथोक्सम आ गई। उसके बाद में आपकी क्या है कि क्लोरफेनापायर है जो दवाई है वो आप किसान भाइयों प्रयोग कर सकते हो। तो किसान भाइयों ये थी जूं के नियंत्रण के लिए दवाइयां, क्योंकि यही दवाइयां हैं जो किसान भाइयों काम करेगी, क्योंकि दवाइयां तो बहुत बड़ी लिस्ट है, वो लिस्ट काफ़ी बड़ी अगर बीस तीस उसमें इंसेक्टिसाइड होंगे। पर जो किसान यूज़ कर रहे हैं, जो किसानों के फील्ड के ऊपर जो रिजल्ट आ रहा है, जो किसानों से मैंने बातचीत की, उनके बेस पे ही मैं आप उसके बेस पे ही जो दवाइयाँ हैं वो मैंने आपको शॉर्ट लिस्टेड करके दी है किसान भाइयों। किसान भाइयों, जब भी ये दवाइयाँ आप प्रयोग करो तो मुझे कमेंट करके बताना भी जो मैंने दवाइयाँ भी बताई है उसका जब आप यूज़ कर लो अपनी मिर्च के खेतों के अंदर, तो एक बार इस वीडियो के नीचे कमेंट में आप ज़रूर इसका आप बताइए भी जो दवाइयाँ हैं वो आपके काम करी या नहीं करी, कैसा असर आपको देखने को मिले किसान भाइयों। क्योंकि इसके अलावा किसान भाइयों और कोई ऑप्शन मुझे नहीं लगता, क्योंकि जितना मैंने अभी 10-15 दिनों में इनमें स्टडी की, सब किसानों से पूछा तो उन्होंने बहुत सारी दवाइयाँ बताई, बहुत अलग अलग तरह के मिक्सचर बताए उन्होंने, पर वो बोले भी उनका सर रिजल्ट हमें देखने को नहीं मिल रहा है। तो आप केवल किसानों को रिकमेंडेड ना करें, जो रिजल्ट दिन देखने को मिला वही दवाइयाँ मैंने आपको बताई है किसान भाइयों। किसान भाइयों, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे Super crop के यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, ताकि हमें भी एक पावर मिलती रहे। जितना आप सब्सक्राइब करोगे, जितना ज़्यादा हमारी वीडियो को आप लाइक करोगे, शेयर करोगे, उतनी ही हमारे लिए किसान भाइयों को हमें पावर मिलती है, ताकि हम आपके लिए और अच्छी वीडियो लेके आएँ। और इस वीडियो को दूसरे किसानों तक शेयर करो ताकि उन तक भी जो जानकारी है वो पहुँच पाए। धन्यवाद।